जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने अभी तक तो अपना रिज़ल्ट चेक कर ही लिया होगा, और अगर जिन लोगों ने नहीं किया है या फिर जिन्हें टाइम नहीं मिला है, अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं तो वो अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। इसमें कुछ चीज़ें इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसे कि ये रिज़ल्ट जो है वो दिसंबर 2020 और जून 2021 के जो सब्जेक्ट थे उनके ऊपर ये रिज़ल्ट जो nta आयोग ने आज लगभग बारह बज के कुछ मिनट पर अपडेट किया था, तो वो ये रिज़ल्ट है। और इसमें हम देखेंगे कि जो रिज़ल्ट है वो 2020 का जो एग्ज़ाम था, जो 2020 का जून का जो एग्ज़ाम था उसके हिसाब से ही आया है। जैसा कि वो जो 2020 जून का जो एग्ज़ाम था उसका जो रिज़ल्ट आया था वो भी परसेंटाइल पे आया था, और सेम इस साल मतलब जो दिसंबर 2021 में जो एग्ज़ाम हुआ है वो भी सेम उसी प्रकार से परसेंटाइल पे आया। अब परसेंटाइल और परसेंटेज ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज करती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे अपने हिंदी का हिंदी सब्जेक्ट। जैसा कि हम ज़्यादातर जो वीडियोस बनाते हैं, तैयारी करते हैं, वो ख़ास तौर पे हिंदी सब्जेक्ट की करते हैं। तो इसमें दो चीज़ें यहाँ पे हमें देखने को मिलती हैं। पहली ये कि यहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर का दिया हुआ है कट ऑफ, ये असिस्टेंट प्रोफेसर अनरिजर्व्ड की अगर बात करें, अनरिजर्व्ड कैटेगरी की, तो 96.87 परसेंटाइल इसका कट ऑफ गया है। अब 96.87 के ऊपर जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका असिस्टेंट प्रोफेसर में सिलेक्शन होगा, जिसमें से 1619 लोगों का सिलेक्शन हुआ है किसमें, असिस्टेंट प्रोफेसर के अनरिजर्व्ड कैटेगरी में। ठीक है, अब यहीं अगर अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए बात की जाए jrf की, तो 99.47 ये कट ऑफ गई है किसकी, jrf की। अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए हिंदी सब्जेक्ट में 285, 285 लोगों का इसमें सिलेक्शन हुआ है। ईवीएस की बात करें तो 91.64899 ये इसका परसेंटाइल गया हुआ है, जिसमें हिंदी ईवीएस कैटेगरी में 448 लोगों का सिलेक्शन हुआ है। वहीं अगर jrf की बात करें तो 98.559 परसेंटाइल गया है और इसमें 104 लोगों का सिलेक्शन हुआ है। वहीं अगर बात करें ओबीसी की, हिंदी सब्जेक्ट में ओबीसी कैटेगरी का जो कट ऑफ गया है वो 91.577 गया हुआ है, जिसमें ग्यारह सौ सड़सठ लोगों का सिलेक्शन हुआ है हिंदी सब्जेक्ट में ओबीसी। और उसी की अगर jrf की बात करें तो 98.515 ये कट ऑफ गई है और इसमें एक सौ तिरासी लोगों का jrf हुआ है।
एससी कैटेगरी की अगर बात करें तो 82.639 ये परसेंटाइल गया है असिस्टेंट प्रोफेसर का और 635 लोगों का सिलेक्शन इसमें हुआ है। अगर jrf की बात करें तो 93.464 ये कट ऑफ गई है jrf की एससी कैटेगरी में और एक सौ इक्यावन लोगों का सिलेक्शन इसमें हुआ है। वहीं बात करें एसटी कैटेगरी की तो 79.2285 ये परसेंटाइल गया है और उसमें असिस्टेंट प्रोफेसर में दो सौ चौंसठ लोगों का सिलेक्शन हुआ है। वहीं अगर jrf की बात की जाए तो 92.5760 ये jrf का एसटी कैटेगरी में परसेंटाइल कट ऑफ गया है और इसमें इकसठ लोगों का सिलेक्शन हुआ है। फिर इसी तरह से नीचे भी दिए हुए हैं, ये जितनी भी कैटेगरीज हमारे यहाँ पे हैं लगभग 18 कैटेगरी होती हैं, तो इन सभी का यहाँ पे परसेंटाइल और कितने लोगों का सिलेक्शन jrf असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों का अलग-अलग करके दिया हुआ है। तो इस प्रकार से हमारा ये जो 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था दिसंबर में, 26 दिसंबर को हिंदी का हुआ था, तो उसका रिज़ल्ट इस हिसाब से हमारे सामने यहाँ पे आयोग ने प्रदर्शित किया है। तो यहाँ पे सबसे ख़ास चीज़ ये है कि दोस्तों यहाँ पे जो परसेंटाइल हो या परसेंटेज हो उसको निकालने की थोड़ी सी जो, अ, थ्योरी होती है वो अलग होती है। हम लोग परसेंटाइल जो निकालते हैं वो टोटल अपीयर्ड स्टूडेंट्स के हिसाब से निकालते हैं और परसेंटेज तो 100 में डिवाइड करके निकाला जाता है कि कितने टोटल का ही निकालते हैं। तो यहाँ पे जो परसेंटे, परसेंटाइल दिया हुआ है और दूसरी चीज़ की आज ही फाइनल आंसर की भी अपडेट की गई है, तो उसमें से और दूसरा एक ये कि यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो यहाँ पे दी हुई है, अ, परसेंटाइल ये भी, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कितने स्टूडेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था और कितने स्टूडेंट्स क्वालिफाई हुए हैं, ये सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया है उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, जिन लोगों का नहीं हुआ है तो निराश होने की बात नहीं है, ये ज़िंदगी का आखिरी एग्ज़ाम नहीं है, और भी एग्ज़ाम्स होते हैं, इसी में भी और हमें टर्म मिलते हैं, मतलब कई बार हम ये एग्ज़ाम्स दे भी सकते हैं। तो अपना होप जो है, अपना गोल जो है और अपना जो कॉन्फिडेंस है वो मत खोएं। नेक्स्ट टाइम जो इस बार गलतियां हुई हैं उन्हें ना होने दें और अगली बार अच्छी तरीके से तैयारी करें। और जो तैयारी, अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन लग रहा है तो आप मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, मेरे अबाउट में जाकर देखेंगे या फिर डिस्क्रिप्शन में वीडियो के, तो वहाँ पे आपको नंबर मिल जाएगा, तो वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। वो सारी गाइडेंस मैं प्रोवाइड कराऊंगा, बस शर्त ये है कि आपको नेक्स्ट टाइम सिलेक्शन लाना है। तो उम्मीद करते हैं और इसी उम्मीद के साथ ये वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं कि आप लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट जो एग्ज़ाम्स होगा, नेक्स्ट जो टर्म आएगा हमारा, उसमें आप सिलेक्शन लाकर दिखाएंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।